Next question. Question says one end of a metal rod is kept in a furnace. In steady state the temperature of the rod, और हमारे ऑप्शन है increases, decreases, remain constant या फिर is nonuniform. Now scenario ये है कि ये मान लीजिए आपकी कोई एक रॉड है, उस रॉड को आपने यहाँ पे उसको furnace में रखा है। लेट अस से, अ, कोई भी एक अगर डेटा लेना है तो लेट अस से यहाँ पे 120 डिग्री सेंटीग्रेड आपका, अ, टेम्परेचर है। और दूसरा पा-, रॉड का दूसरा हिस्सा चाहे तो हम आइस में डाल सकते हैं जिसका टेम्परेचर, अ, माइनस ट्वेंटी, माइनस फोर्टी कुछ हो, तो लेट से आपका रूम टेम्परेचर ये, तो यहाँ पे मान लीजिए आपका, अ, 25 डिग्री, अ, कोई एक डेटा लेना था इसलिए मैंने, अ, 25 डिग्री सेंटीग्रेड ले लिया है। अब यहाँ पे देखना है कि पहले रॉड जब थी, यहाँ पे आपकी, अ, इसको थ्योरी में हम बात कर चुके हैं कंडक्शन में, हम यहाँ पे कहते हैं कि जब आप, अ, कंडक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे तीन स्टेट्स आती हैं। सबसे पहला स्टेट होता है जिसको हम कहते हैं मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन स्टार्ट। तो उसका मतलब ये है कि जैसे ही आपका 120 डिग्री टेम्परेचर पे ये आपका rod, let's call this end A, ये एंड बी, तो ए एंड को जैसे ही आपने, अ, इस furnace के साथ टच में किया, यहाँ से मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन जो पहले आपके 25, इसका रॉड का टेम्परेचर लेट्स से रूम टेम्परेचर 25 था तो रॉड का भी 25 था, तो उसके वाइब्रेट कर रहे थे 25 डिग्री के हिसाब से अपनी लोकेशन पे वाइब्रेशन चल रहा था। अब यहाँ पे वो वाइब्रेशन चालू हो जाएगा। यहाँ जो नियर बाय आपके, आ, आपके एटम्स हैं या जो यहाँ पे आपके, आ, आ, जिस भी मेटल का रॉड बना हुआ है उनका मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन स्टार्ट हो जाएगा और वो मॉलिक्यूलर वाइब्रेशन ऐसा है उसके बाद वो हीट यहाँ से यहाँ ट्रांसफर करना स्टार्ट करेगा। सेकंड स्टेज यहाँ पे आती है कि जब आपकी हम कहते हैं वेरिएबल स्टेट है। वेरिएबल स्टेट क्या है कि यहाँ पे रॉड के हर पार्ट का टेम्परेचर अब इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा और वो आपका टेम्परेचर अभी फिक्स नहीं हुआ है। उसके बाद थर्ड स्टेट आती है जिसको हम कहते हैं steady state, और यहाँ पे हमें steady state पे ही कमेंट करना है। Steady state <laughs> वो वाली स्टेट है कि जब यहाँ पे जितनी हीट किसी एक पर्टिकुलर मॉलिक्यूल के पास आई वो सारी हीट उसने आगे ट्रांसफर कर दी। वेरिएबल स्टेट में जो हीट आई थी उसमें कुछ पोर्शन वो अपने पास रखता है अपना टेम्परेचर इंक्रीज करने के लिए और बाकी ट्रांसफर कर देता है। Steady state में अपना हीट एब्जॉर्प्शन जीरो है और वो हीट आगे ट्रांसफर हो रही है ना। उस steady state में नोटिस करना, अगर यहाँ पे टेम्परेचर 120 है तो ये वाला जो मॉलिक्यूल या ये वाला जो एरिया है वहां पे टेम्परेचर 120 होगा। यहाँ पे टेम्परेचर क्योंकि 25 मेंटेन्ड है तो यहाँ पे आपका टेम्परेचर 25 होगा और बीच रास्ते में अलग-अलग जगह पे कहीं ना कहीं यहाँ पे 100 डिग्री होगा, 90 भी होगा, 80 भी होगा और कहीं ना कहीं आपका 65 and so and so forth. तो हर जगह आपका टेम्परेचर जो है वो आपका nonuniform होगा। टेम्परेचर की आपकी लोकेशन पे डिपेंड करेगा कि आपकी टेम्परेचर की वैल्यू क्या है। सो दैट मीन्स आपका, uh, temperature of the rod is nonuniform, option 4 जो है that would be the right answer.